दादी ये एक वर्ड नहीं, एक इमोशन है, एक फीलिंग है, एक जज्बात है। अगर आपने अपनी दादी को देखा हुआ है या आप अपनी दादी के साथ रहते हैं तो ही आप इस फीलिंग को, इस इमोशन को महसूस कर सकते हैं। Khushwant Singh भी बताते हैं कि उनकी दादी के साथ उनका क्या रिश्ता रहा। Khushwant Singh एक छोटा बच्चा जो कि अपनी बूढ़ी दादी को देखता है। दादी को देखकर उसे लगता है कि मेरी दादी तो हमेशा से बूढ़ी ही थी, एक बूढ़ी कमजोर औरत जो अपनी कमर पर इस तरह से हाथ रख के, हाथ में माला ऐसे जपते हुए घूमती रहती हैं। दादी से Khushwant Singh का रिश्ता बहुत मजबूत होता है। एक छोटा बच्चा खुशवंत और उसकी दादी, दोनों के बीच बहुत गहरी दोस्ती होती है, क्योंकि खुशवंत के जो माता-पिता होते हैं वो शहर चले जाते हैं खुशवंत को उसकी दादी के पास छोड़ के। अब दादी पोते एक ही कमरे में रहते हैं, जहां दादी उसका खूब ख्याल रखती हैं। वो उसे कहानियां सुनाती हैं कि कैसे वो अपने बचपन में किस तरह के खेल खेला करती थी, क्या-क्या किया करती थी। ये सब कुछ खुशवंत अपनी दादी से सुनता है। खुशवंत को उठाना, उसे तैयार करना, स्कूल लेके जाना, ये सारा काम खुशवंत की दादी ही उसके साथ किया करती थी। लोग बताते थे कि दादी भी बहुत खूबसूरत हुआ करती थी, उनके भी पति थे, लेकिन खुशवंत को अपनी दादी को देखकर कभी नहीं लगता था कि वो भी कभी जवान हुआ करती थी या फिर उनके भी कोई पति होंगे। वो तो बस दादी थी, एक बूढ़ी दादी। दादी पोते का ये रिश्ता बहुत ही प्यारा था, जहां खुशवंत अपनी दादी से भजन भी सुना करता था क्योंकि उसे उनकी आवाज बहुत प्यारी लगती थी। लेकिन इन दोनों की जिंदगी में टर्निंग पॉइंट तब आता है जब खुशवंत के माता-पिता खुशवंत को और उसकी दादी को शहर बुला लेते हैं। शहर पहुंचकर सब कुछ बदल जाता है। अब खुशवंत शहर के एक english मीडियम स्कूल में पढ़ने लगता है, जहां पे उसको केमिस्ट्री के बारे में, साइंस के बारे में, वेस्टर्न कल्चर के बारे में पढ़ाया जाता है। वो अपनी दादी से अपने लेसन्स को शेयर जरूर करता है, लेकिन दादी को कुछ खास समझ नहीं आता है, उन्हें वो लैंग्वेज समझ ही नहीं आती है और इस बात से वो नाराज भी रहती हैं क्योंकि अब वो अपने पोते की मदद नहीं कर पाती हैं उसकी पढ़ाई में। साथ ही उन्हें यह भी बुरा लगता है कि इस सब पढ़ाई के अंदर भगवान की बातें तो हैं ही नहीं, और इस तरह से दादी पोते के रिश्ते में थोड़ा सा फासला आना शुरू हो जाता है। और ये फासला तब बहुत ज्यादा बढ़ जाता है जब खुशवंत यूनिवर्सिटी में कदम रखता है और अब उसे एक अलग कमरा दे दिया जाता है और दादी उससे अलग हो जाती हैं। अब दादी बिल्कुल अकेली पड़ जाती हैं। वो बस चिड़ियाओं को खाना खिलाती हैं, माला फेरती हैं और अकेले ही अपना जीवन गुजारना शुरू कर देती हैं। कुछ वक्त बाद खुशवंत अपनी पढ़ाई के लिए विदेश जाता है। उसे लगता है कि उसकी दादी बहुत इमोशनल हो रही होंगी, सेंटिमेंटल हो रही होंगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। दादी एकदम शांत रहती हैं। वो खुशवंत के माथे को चूमती हैं और अपने पोते को अलविदा कह देती हैं। 5 साल बाद खुशवंत वापस आता है। उसकी दादी उसको गले से लगा लेती हैं, उसे बहुत प्यारती हैं, निहारती हैं। वो देखता है कि अब भी उसकी दादी वैसी ही नजर आती हैं जैसे पहली थी, वैसी ही उनकी झुर्रियां चेहरे पर हैं और अब भी उनका सबसे ज्यादा समय चिड़ियाओं के साथ बीतता है, जिन्हें वो दाना देती हैं, खाना खिलाती हैं। एक दिन दादी को बुखार आता है। डॉक्टर कहता है कि बुखार चला जाएगा, लेकिन दादी कहती हैं कि उन्हें पता है कि उनका समय आ गया है और वो मना कर देती हैं किसी भी तरह के इलाज के लिए। वो बस हमसे बात करना चाहती हैं।
हाथ में माला लिए बेड पे लेटे लेटे उनके हाथ से अचानक माला नीचे गिर जाती है और दादी इस दुनिया को छोड़ के चली जाती हैं। दादी के जाने के बाद खुशवंत की माँ उन चिड़ियाओं के लिए ब्रेड के टुकड़े डालती है, लेकिन कोई भी चिड़िया वो ब्रेड का टुकड़ा नहीं खाती है और दादी इस तरह से सबको छोड़ के चली जाती है। इलेवेंथ क्लास की english की बुक hornbill का chapter number one the portrait of a lady by Khushwant Singh. एक ऐसा चैप्टर जो आपके दिल को छू लेता है, एक ऐसी सच्ची कहानी है जो हम सबको झंझोड़ के रख देती है। अभी जैसे आपके दिमाग में भी चल रहा है वही सब चल रहा है कि अगर आपकी दादी जिंदा है, आपने अपनी दादी को देखा है तो उनकी सारी बातें आपके भी अभी जहन में चल रही होंगी। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मेरे भी दिमाग में वही सब चल रहा है। मेरी दादी भी रिसेंटली she passed away, सो मुझे भी उनकी बहुत उसी तरह से याद आ रही है जैसे khushwant singh याद कर रहे हैं कि कैसे बचपन में उनकी दादी का उनके साथ क्या कनेक्शन था, आंख खोलकर अपनी दादी को देखना। फिर जब आप बड़े हो जाते हो तो आप दोस्तों में घुल मिल जाते हो, दादी से कनेक्शन थोड़ा कट होता है, धीरे धीरे वो कनेक्शन और ज़्यादा टूटता चला जाता है, दादी अकेली होती चली जाती हैं। तो ये सारी बातें, दादी का दिया हुआ प्यार, उनकी सिखावट और जो छोटी-छोटी बातें वो हमें सिखाती आई हैं, हमारा ख्याल रखती हैं, हमें खिलाती हैं, उनकी गोद में खेलना, उनकी बातों को सुनना, उनके चेहरे की झुर्रियों को महसूस करना, देखते रहना और इस तरह से देखना कि दादी तो कभी जवान ही नहीं थी। ये सारी वही तो बातें हैं जो आप और मैं भी महसूस करते हैं। ये सिर्फ khushwant singh साहब ने ही महसूस नहीं की, ये हम सब महसूस करते हैं। तो दोस्तों ये कहानी कोई ऐसी कहानी नहीं है जिसे रटने की ज़रूरत है, ये कोई ऐसा चैप्टर नहीं है जिसके लिए आपको बहुत कुछ रटना है और एग्जाम में लिख के आना है। एग्जाम में तो बस आप अपनी दादी को सोचिए, महसूस कीजिए और वही सब बातें आप पाओगे एज इट इज आपके माइंड में अपने आप आ जाएंगी। बस फर्क तो होगा सिर्फ english लैंग्वेज का, अंग्रेजी भाषा का, और अंग्रेजी भाषा के कुछ ऐसे वर्ड्स जो आपको इस चैप्टर में यूज़ करने पड़ेंगे आंसर करते हुए, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं ज़्यादा, आ, ज़्यादा हंसी मजाक नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ये वाकई में एक इमोशनल कहानी है, तो इसमें कुछ ऐसी चीज़ें नहीं है जिसका हम बहुत ज़्यादा जिसे एंजॉय करें, क्योंकि आ, मेरे को ये कहानी पर्सनली बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा मैं इससे खुद को कनेक्ट फील करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आप सब मेरा साथ देंगे। आइए शुरू करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड से। इंपॉर्टेंट वर्ड इस चैप्टर को पढ़ते हुए आपको जो पता होने ही चाहिए वो क्या है वो देख लेते हैं। रिंकल्स, झुर्रियां, दादी की झुर्रियां थी, तो ये लाइंस और फोल्ड्स इन स्किन, ये आपको याद रखना है। एक अब्सर्ड, अब्सर्ड का मतलब होता है बेतुका, इररेलेवेंट। स्टेल, स्टेल का मतलब ही होता है बासी मस्ती, यानी बासी मतलब जब बासी रोटी होती है ना, वो वाली बासी। रोजरी का मतलब होता है माला, जो हम ऐसे माला फेरते रहते हैं, दादी फेरती रहती थी ना माला, ये वही है। और उसके जो मोती होते हैं उन्हें बोलते हैं बीड्स, जिसे हम english में स्मॉल पीस ऑफ स्टोन और ग्लास इस तरह से भी समझ सकते हैं। चिरपिंग्स का मतलब होता है चहचहाना, जिसे चिड़िया चहचहाती है, दादी उनको खाना देती थी, तो चिरपिंग्स, ठीक है। क्लास, क्लास का मतलब होता है जकड़ लेना, ऐसे एक हाथ से करके जकड़ नहीं लेते अपने ऐसे ऐसे बरार में लाके, कभी आपकी दादी ने भी आपको ऐसे प्यार किया होगा तो आपको याद आएगा।
ठीक है। ऐसे माइल्ड का मतलब क्या होता है? सौम्य, मतलब बहुत ज़्यादा ना बहुत ज़्यादा ना बहुत ज़्यादा कम। माइल्ड का मतलब हल्का फुल्का, ठीक है। रिसाइट का मतलब होता है कोई चीज़ सुनाना, जैसे दादी आपको भजन सुनाती हैं या आपके जो भी धार्मिक चीज़ें हैं उनको आपको सुनाया जाता है ना, तो वो होता है रिसाइट करना, सुनाना। डिस्ट्रेस का मतलब तंग होना, बहुत परेशान हो जाना, अफ्लिक्टेड, ठीक है। ये तो इंपॉर्टेंट वर्ड्स थे। अब इस पूरी कहानी को मैंने आपको एक Long Answer की फॉर्म में यहाँ पे बता दिया है, लिखा है आपके लिए, ताकि आपको आसानी रहे इन चीजों को समझने की, इस पूरी चैप्टर की स्टोरी को याद रखने की। तो आइए देखते हैं इसका Long Answer. अब इस Long Answer को मैंने आपके लिए कुछ इस तरह से लिखा है कि एक बार इसको पढ़ने के बाद, इसको याद करने के बाद आपसे फिर एग्जाम में चाहे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछा जाए, Long Answer टाइप क्वेश्चन पूछा जाए या वेरी शॉर्ट आंसर टाइप हो, आप आसानी से इसकी मदद से हर क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो आइए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। The chapter Portrait Of A Lady is the real story of the author and his grandmother. सबसे पहली बात भाई क्या है, चैप्टर एक रियल स्टोरी है, सच्ची स्टोरी है, सच्ची कहानी है। किस किस की? जो जिसके ऑथर है khushwant Singh साहब और उनकी दादी की, ग्रैंडमदर की। आगे बढ़ते हैं। The grandmother was an old woman with a wrinkled face. अब ये बात तो सबको पता ही है भाई, ग्रैंडमदर कैसी दिखती थी, वो एक बूढ़ी औरत थी जिनके चेहरे पर झुर्रियां थी। आगे बढ़ते हैं। It was hard to believe, ये बहुत मुश्किल था विश्वास करना, क्या चीज, दैट की she had once been young and pretty, even had a husband. ये विश्वास करना बहुत मुश्किल था कि वो कभी जवान भी हुआ करती थी या खूबसूरत भी हुआ करती थी या उनका कभी कोई पति भी थे। ये वाली बात भी सोचना, जैसे हम और आप क्या सोचते हैं, दादी को देखा, दादी मतलब दादी, मान लो जिसके दादाजी नहीं है, जिसके दादाजी नहीं है तो उनको तो ऐसा लगता है ना बस दादी होती है सब कुछ, जिन्होंने अपने दादा को देखा ही नहीं कभी। जैसे मैं, मैं अपना एग्जांपल दूं, मैंने अपने दादाजी को कभी नहीं देखा, मैंने सिर्फ अपनी दादी को देखा और अभी दो साल पहले तक भी देखा। तो मुझे तो ऐसा लगता था कि दादी हैं ये तो, ये तो कभी जवान रही नहीं होंगी, इनके तो कभी पति कहाँ, मेरे दादाजी मेरे दिमाग में ही नहीं आते कि वो उनके साथ कैसे रहते होंगे या उनकी भी कभी शादी हुई होगी, ऐसा कभी दिमाग में आता ही नहीं। अब दादी जी की तस्वीर, दादाजी की तस्वीर को देख के क्या लगता है, अब ज़्यादा khushwant Singh के दादाजी का सवाल है तो इनके दादा की तस्वीर देख के उनकी लंबी सी दाढ़ी थी वाइट कलर की, तो उनको ऐसा लगता था कि भाई ये आदमी तो कभी जवान रहा नहीं होंगे। वो अपने दादाजी को भी ऐसे बोलते थे, कौन, khushwant Singh साहब, कि ये तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि इनकी कोई वाइफ होगी, इनको देखकर तो ऐसा लगता है कि इनके तो सिर्फ पोते पोतियाँ ही होंगे, ये तो पहले से ही दादा लगते हैं, ठीक है, क्योंकि वो स्ट्रिक्ट थे, लगते थे फेस वाइज थोड़े स्ट्रिक्ट लगते थे। किसके दादाजी? khushwant Singh साहब के दादाजी। कि वो दादी भी ऐसी लगती थी कि वो कभी जवान नहीं हुई होंगी या कभी उनका हस्बैंड नहीं होगा, और दादाजी की जो फोटो देखते थे तो तब भी उनको ऐसा लगता था कि इनके तो कभी हमेशा ना, इनके तो ग्रैंड चिल्ड्रन ही होंगे, इनके तो पोते पोतियाँ ही होंगे, ये जवान नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा, दादाजी वाली बात मैंने इसमें नहीं लिखी, आपको एक्स्ट्रा बता दी है ताकि आपको याद रहे अगर एग्जाम में आ जाए, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। हाँ जी, और क्या था, she was short, वो छोटी हाइट की थी, फैट थी, थोड़ी सी मोटापा आ जाता है बूढ़ी औरतों में। और क्या था, एंड स्लाइटली बेंड, और थोड़ा झुककर चलती थी, ऐसे करके ऐसे करके, ऐसे तो चलती है ना दादी। चलो, she use to walk around the house in a white cloth. ज़्यादातर भाई बूढ़ी औरतें हैं वाइट कलर के क्लोथ में रहती हैं दादी, आपकी दादी भी सफ़ेद कलर की साड़ी में रहती होंगी, सूट में रहती होंगी, वही उनका हाल था। तो ये सब रटने की चीज़ें नहीं है, बहुत कॉमन है, बहुत जनरल चीज़ें हैं। आगे बढ़ते हैं।
ठीक है जी। <clears throat> She kept her one hand resting on her waist and the other hand was telling the beads of her rosary. ये वर्ड मीनिंग मैंने आपको याद कराए थे कि वो इस तरह से चलती थी कि उनका एक हाथ तो उनकी कमर पे होता था और दूसरे हाथ में उनके एक माला होती थी जिसे तस्बीह भी कहते हैं, और उसकी मोतियों की माला, रोजरी जो थी ना उनकी माला, उसको क्या, उसकी जो बीड्स उसके दाने को पढ़ती रहती थी। क्या करती थी? पढ़ती रहती थी इस तरीके से, ठीक है। टेलिंग द बीड्स का मतलब ये होता है कि ऐसे दानों को पढ़ते रहना, ऐसे नाम लेते रहते हैं ना, जो भी आपके भजन धर्म होता है अपने धर्म के हिसाब से आप अपने धर्म के हिसाब से आप अपना नाम लेते रहते हो, ठीक है। भगवान राम जो भी कहना होता है कह देते हैं। आगे बढ़ते हैं फिर। इन इनिशियल डेज, जो शुरुआती दिन थे उसमें क्या था, the author and his grandmother were good friends. कौन से शुरुआती दिन, अब ये बताना कौन से शुरुआती दिन? अरे जब बचपन की बात थी, जब ऑथर छोटे थे, जैसे उन्होंने आंख खोलकर देखा था अपनी दादी को, तो क्या होता था, जो ग्रैंड मदर थी, दादी थी, और जो khushwant Singh थे बच्चे छोटे, तो वो उन दोनों के बीच दोस्ती थी भाई, दादी पोते की दोस्ती, दादी पोती पोते की। His parents left him with her when they went to live in the city. उसके पेरेंट्स, किसके पेरेंट्स? khushwant Singh के पेरेंट्स ने उन्हें गांव में छोड़ दिया था, खुद शहर चले गए थे पति पत्नी, यानी इनके पेरेंट्स जो थे वो शहर चले गए थे दादी के पास khushwant Singh को छोड़कर, ठीक है, okay. She used to wake him up, वो उनको सुबह उठाती थी। किसको? khushwant Singh को उनकी दादी सुबह उठाती थी and get him ready for school, और स्कूल के लिए तैयार करती थी। और क्या करती थी? She used to pack the things required by him for the day and send him to the school. और उनके जो भी खाने पीने की चीज़ें होती थी, जो भी वस्तुएं होती थी, उनका बैग वगैरह उनको पैक करके देती थी और उनको स्कूल छोड़कर आती थी khushwant Singh को उनकी दादी, ठीक है। That was attach to the temple, और जो स्कूल था वो टेम्पल के पास में था, वही मंदिर था, तो दादी जाती थी और मंदिर खुद मंदिर चली जाती थी और बच्चे को, अपने पोते को स्कूल छोड़ती थी। दादी का काम ही होता है, दादा दादी का, कि अपने पोता पोतियों को स्कूल छोड़ने जाना, ट्यूशन छोड़ने जाना, फिर उन्हें लेने जाना, लेकर आना, उनसे पूछना और भाई क्या किया स्कूल में, और बड़े चाव से दादा दादी से हम बताते हैं कि हाँ आज स्कूल में ये हुआ था, आज मेरे दोस्त ने मुझसे ये कहा था, आज मैंने ये खाया था, आज हमने ये पढ़ा था, दादी पता है ये क्या होता है, ऐसे ऐसे हम बातें करते हैं ना, वही सब कुछ है दोस्तों। चल आगे बढ़ते हैं। She had a routine of she had a routine of reading the scriptures. भाई वो क्या करती, धार्मिक ग्रंथ वगैरह पढ़ती थी daily. The author along with other children sat on the veranda. Author जो था, जो khushwant Singh बच्चे थे जब, तो वो और उनके जो बाकी दोस्त थे वो सब सब लोग बरामदे में बैठकर क्या किया करते थे, singing alphabets, alphabets, A for apple, का खा गा, ये सारा कुछ पढ़ते थे। और क्या करते थे, एंड मॉर्निंग प्रेयर्स, और जो सुबह की जो प्रार्थना होती थी वो प्रार्थनाएं गाते थे, ठीक है। On this, on their way back to the home, और जब वो घर वापस आते थे, कौन, दादी और khushwant Singh, तो क्या होता था, तो दादी पोते क्या करते हुए आते थे, she used to give the stale chapatis to the street dogs. Stale chapatis बासी रोटी। तो दादी क्या करती हैं भाई, अच्छे अच्छे काम करती है ना, परम पूज्य काम जो होते हैं जिनसे सवाब मिलता है, जिनसे आपको पुण्य मिलता है। तो दादी क्या करती थी, जो जो सूखी रोटी होती थी, बासी रोटी होती थी, वो कुत्तों को भी डालते हुए आते थे रास्ते में, जो हमें कुत्ते मिलते थे, किस किस को, दादी को और पोते को। आगे बढ़ते हैं। A turning point arrived in their relationship. एक टर्निंग पॉइंट आता है इनके इनके रिलेशनशिप में। वो क्या होता है, when his parents When his parents called them to live in the city. कुछ टाइम बाद जो khushwant singh के माँ बाप होते हैं वो इनको सिटी यानी शहर में बुला लेते हैं रहने के लिए, ठीक है। फिर चीज़ें बदल जाती हैं और एक टर्निंग पॉइंट आ जाता है। दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन यहाँ से आएगा कि क्या टर्निंग पॉइंट आया था दादी पोते के रिलेशनशिप में, कैसे आया था, कब आया था, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ जाते हैं। And then things started to change, और इस तरह से चीज़ें बदलनी शुरू हुई। क्या चीज़ें बदली? The author used to go to an English school in a motor bus. अब ऑथर जो था, जो हमारे khushwant singh थे, अब वो शहर में आ गए थे, शहर में english मीडियम स्कूल में जाना शुरू कर दिया था। अब वो पैदल दादी के साथ नहीं जाते थे, अब वो मोटर बस में जाने लगे थे, मोटर कार में जाने लगे थे। और क्या होने लगा था, there were no dogs in the streets. और शहरों में कुत्ते नहीं होते, अच्छी जगह रहते होंगे भाई, हमारी तरफ तो बहुत कुत्ते हैं, तो भाई आ, गलियों में या रोड्स वगैरह पे वहाँ अब कुत्ते नहीं थे, वहाँ तो कुत्ते होते थे जिन्हें चपाती देती थी दादी, है ना, लेकिन अब नहीं ऐसा होता था। She no longer accompanied him to the school. अब वो दादी उसके साथ नहीं जाती थी अपने पोते के। She could not help him in studies. वो उसकी पढ़ाई में भी उसकी हेल्प नहीं कर सकती थी। जैसे पहले वो अल्फाबेट सुनाती थी, मॉर्निंग प्रेयर सुनवाती थी, बुलवाती थी, अब नहीं कर पाती थी। क्यों नहीं कर पाती थी? As everything, everything was in another language. जो हर चीज़ थी, हर सब्जेक्ट था, वो कौन सी लैंग्वेज में था? दूसरी लैंग्वेज में था, यानी english लैंग्वेज में था, जो दादी को नहीं आती होती थी, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Which she could not understand, जो दादी समझ नहीं सकती थी। ओके, आगे बढ़ते हैं। She was distressed, वो बहुत ज़्यादा परेशान थी, उन्हें वो उदास थी, उन्हें पसंद नहीं आता था। She was distressed that there was no teaching about God and the scriptures and that's why disapproved the new syllabus. उन्हें इस चीज़ का अफसोस होता था, वो बहुत नाराज़ रहती थी इस बात से कि जो नया सिलेबस था नए स्कूल का, वहाँ पे तो भगवान की बात ही नहीं होती थी, धर्म वर्म की बात ही नहीं होती थी, धर्म कर्म की, और इस बात को लेकर बड़े परेशान रहती थी कि ये जो सिलेबस है, नया सिलेबस, ये तो बड़ा बेकार है, ये तो बहुत ही गलत है, गलत गलत बातें हैं इसमें। उनको ऐसा लगता था क्योंकि वहाँ वेस्टर्न कल्चर की बातें होती थी, साइंस की बातें होती थी, जो दादी को कुछ खास पसंद नहीं आती। तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली वहाँ भगवान के बारे में, भजन के बारे में, जो अच्छी भगवान की बातें होती हैं धर्म कर्म की, वो वहाँ पे सिलेबस में ऐड नहीं थी, ठीक है। चलो जैसे आगे बढ़ जाते हैं। He got, when the author went to university. अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, अब कुछ टाइम बदला, अब ऑथर स्कूल से कहाँ चला गया, यूनिवर्सिटी में चला गया, ठीक है, यानी ट्वेल्थ पास आउट कर ली होगी। तो अब क्या होता है, अब वो यूनिवर्सिटी जब जाते हैं, अब एक और बड़ा चेंज आता है। क्या आता है, he got a separate room in his house and the bond had broken now. अब जब यूनिवर्सिटी में जाने लगे khushwant singh, तो बॉन्ड बिल्कुल टूट गया। अब दादी और पोते एक कमरे में एक साथ नहीं रहते थे, जो khushwant singh थे उनको एक अलग रूम दे दिया गया था। यानी इसका मतलब क्या हुआ, दादी अकेली रहने लगी, और दादी अकेली हो गई। अब क्या होने लगा, grandmother rarely talk to anyone in the house now, she had accepted her loneliness. अब ग्रैंडमदर किसी से कोई बात नहीं करती थी, वो चुप चुप रहने लगी थी और उन्होंने अपने अकेलेपन को एक्सेप्ट कर लिया था। अच्छा एक बात और है, जब आपका पार्टनर आपके साथ नहीं रहता ना, तो आप वैसे अकेले हो जाते हो। फिर कोई पोता आ जाता है, या कोई और इंसान आ जाता है, आपके बच्चे होते हैं, उनके साथ आप घुले मिले रहते हो तो आपको इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं होता, इस चीज़ का एहसास नहीं होता। लेकिन जब दादी, दादी दादा तो थे नहीं, दादा साथ होते तो भाई लाइफ अलग होती। दादा चले गए, पोता आ गया था, पोते में लगी रहती थी, दिल बहला रहता था, पोता चला गया, अकेले पड़ गए, ये हुआ था। चलो जी आगे बढ़ते हैं। उन्होंने अपने अकेलेपन को एक्सेप्ट कर लिया था। आसान लैंग्वेज है ना, कुछ रटना पड़ रहा है नहीं, ऐसे सिलसिलेवार तरीके से इवेंट्स हैं, उन्हें याद रखना, पूरी कहानी कैसे चली है। बचपना था, बचपन में साथ घुमा फिराया करती थी, साथ में पढ़ने लेके जाया करती थी, तैयार करके सब कुछ होता था। उसके बाद क्या होने लगा था, अब थोड़ा बड़ा हुआ बच्चा, शहर चले गए, शहर में नया स्कूल, नए लोग, नई चीजें होने लगी, दादी से अटैचमेंट दूर हुआ और दूर हो गया। जब यूनिवर्सिटी लड़का पढ़ने पहुंचा, जब पोता यूनिवर्सिटी चला गया, फिर क्या हुआ, रूम भी सेपरेट हो गया, दादी अकेली हो गई। इतना हुआ है। अभी आगे बढ़ जाए, चलो जी, okay. Breaking bread into pieces and feeding it to the birds was her daily routine. अब वो ज्यादातर वक्त अपना चिड़ियाओं के साथ गुजारती थी, जो ब्रेड के पीसेस होते, रोटी के टुकड़े होते, वो डाल देती थी चिड़ियाओं को, और ये उनका सब डेली रूटीन था। सबसे ज्यादा वो वक्त इसमें बिताना पसंद करती थी। The birds would sit on her legs, her head, some even on the shoulders. और जो चिड़ियाएं होती थी, कोई यहाँ पे बैठ जाती थी, कोई टांग पे बैठ जाती थी, कोई सर पे बैठ जाती थी, तो वो भी खुश होती थी उनसे। तो दोस्ती किससे कर ली? चिड़ियाओं से दोस्ती कर ली जब कोई नहीं मिला तो। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। Okay. When the author decided to go abroad for further studies, she came to the railway station to leave him off, but not looked sentimental. In fact, she continuously recited her prayers and kissed him on the forehead. अब क्या हुआ था, यूनिवर्सिटी में पढ़ने के बाद अब जो ऑथर थे khushwant Singh, उन्होंने बाहर जाना, विदेश में जाने का फैसला किया पढ़ाई करने के लिए, आगे की पढ़ाई करने के लिए। तो दादी उसको छोड़ने भी जाती है अपने पोते को रेलवे स्टेशन। khushwant Singh को लगता है कि वो बहुत इमोशनल होंगी, बच्चा जा रहा है इतनी दूर, पांच साल के लिए जा रहा है, लेकिन वो जरा भी इमोशनल नहीं होती। वो बल्कि अपनी माला ऐसे फिर रही होती है, अपनी प्रेस पढ़ रही होती हैं और रेलवे स्टेशन पे जाके अपने पोते के माथे को चूम लेती हैं, बस इतना करती हैं। ठीक है, ऐसा क्यों हो सकता है वैसे, आपको क्या लगता है कि वो ऐसी क्यों हो गई, थोड़ी सी पत्थर सी क्यों हुई, वो इतनी इमोशनल क्यों नहीं रही? सोचना जरूर, मुझे बताना आप। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर क्या होता है, looks, in fact she continuously recited her prayers and kissed him on the forehead. After five years, पांच साल बाद बच्चा वापस आ गया, पोता वापस आ गया, वो छोटा सा पोता जो पढ़ाया था स्कूल में वो वापस आ गया। फिर क्या हुआ, after five years when he came back home, जब वो घर वापस आया, his grandmother was there to welcome him back. जब पोता वापस आया तब भी वो इंतजार कर रही थी अपने बच्चे का, उसका स्वागत करने का, अपने पोते का, वापस के वो अपने शहर आ गया था, अपने देश आ गया था। ठीक है, लेकिन क्या होता है, but the next morning she got ill. लेकिन अगले ही दिन, जो अगली सुबह थी, वो बीमार पड़ गई, उन्हें बुखार आया। क्या हुआ, the doctor told that it was a mild fever. Doctor ने कहा नहीं नहीं, हल्का बुखार ही चला जाएगा, एंड इट वुड गो, ये चला जाएगा, एंड इट वुड गो, ये चला जाएगा। लेकिन दादी ने क्या कहा, सुनो, दादी ने कहा, but the grandmother told that her end was near. Grandmother ने कहा, दादी ने कहा कि मेरा अंत, मेरा समय आ गया है, मेरा वक्त आ गया है, मेरा छोड़ के जाने का समय आ चुका है। फिर क्या होता है, She did not want to waste time talking to someone, so she kept reciting her prayers laying on the bed. उन्होंने कहा मैं अपना वक्त ना लोगों से बात करने, मतलब आप लोगों से बात करने में नहीं ख़राब करूंगी, मेरा वक्त आ गया है, मैं तो प्रेयर करूंगी, प्रार्थना करूंगी, पूजा करूंगी, पढ़ती रहूंगी, अब मेरा समय आ गया, मैं बचूंगी नहीं, मेरा हो गया, जितना मेरा राशन पानी था, मेरा लिखा हुआ था, वो सब उठ गया है, अब हो गया। वो ये कह जाती हैं, ये सुन के सब लोग कहते हैं नहीं गलत कह रहे हो आप, ऐसे क्यों कह रहे हो, बुखार ही तो चला जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता। होता क्या है, the rosary fell down from her lifeless heart hand and she died. हाथ में ऐसे लेटे हुए इस तरह से मोती के दानों को ऐसे, मोतियों को ऐसे तस्बीह को पढ़ रही होती हैं और एकदम से हाथ नीचे चला जाता है, माला नीचे गिर जाती है, दादी खत्म हो जाती है। All the sparrows could be seen in the veranda mourning her death. उनके कफन वगैरह का इंतजाम किया जाता है, उन्हें लिटा दिया जाता है एक चादर पे इस तरह से लपेट के। जो चिड़ियाएँ होती है वो आती हैं वहाँ, तो जो राइटर की माँ होती है वो जाती है उनके लिए वही ब्रेड के टुकड़े लेके डालने के लिए। कोई नहीं खाता, कोई चिड़िया नहीं खाती, वहाँ बस चिड़िया बैठी रहती हैं, कोई नहीं खाती। इस तरह से चैप्टर खत्म हो जाते हैं दोस्तों। इस चैप्टर को रटने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है, प्यारी सी कहानी है, कुछ मुश्किल वर्ड से बता दिए हैं। क्या एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं वो मैं अब आपको बता दूं। So guys let's start with some NCERT question and the question number 1 is mention the three phases of the author's relationship with his grandmother before he left the country to study abroad. बाहर जाने से पहले तक ऑथर और उसकी ग्रैंडमदर के बीच क्या रिलेशनशिप था, क्या किस तरह का रिलेशनशिप रहा, उसके तीन फेज बताने हैं। तो सबसे पहले फेज तो था चाइल्डहुड के अंदर, जब वो गांव में रहते थे तो दोनों बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, तो there was friendship between author and his grandmother. Second phase के अंदर क्या हुआ था, जब वो थोड़ा सा बड़ा हो गया था, सिटी चले गए थे, शहर चले गए थे, टर्निंग पॉइंट आ गया था, याद है ना टर्निंग पॉइंट हमने पढ़ा इसके अंदर अभी, तो टर्निंग पॉइंट आ गया था। अब वो नए स्कूल में जाने लगा था, दोनों के बीच थोड़ी डिस्टेंस होने लगा था। तीसरा फेज था जब वो यूनिवर्सिटी में चला गया था और दादी अकेले रहने लगी थी और उनके बीच का जो बॉन्ड था वो बिल्कुल ब्रेक हो गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है three reasons why the author's grandmother was disturbed when he started going to the city school. सारे क्वेश्चन इसमें से कवर होंगे दोस्तों, जो मैंने आपको एक आंसर करा दिया, इसी में सब कुछ कवर है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, ऐसे ही एज इट इज लिख देना, इसी में से निकाल के जो जो पूछा जाए। अब ये कह रहे हैं कि जब वो शहर के स्कूल में चला गया था ऑथर, हमारे khushwant singh साहब जब शहर के स्कूल में चले गए थे english मीडियम स्कूल में, तो दादी को क्यों बुरा लग रहा था, ऐसी तीन वजह बता दो वो डिस्टर्ब क्यों हो गई थी। पहली वजह, english मीडियम में था सब कुछ, अब सिलेबस, अब वो अब अपने बच्चे को, अपने पोते की स्टडी में हेल्प नहीं कर पाती थी, समझ नहीं पाती थी। दूसरी चीज, वहां पे भगवान की बातें नहीं थी सिलेबस के अंदर, गॉड से रिलेटेड वहां कुछ भी नहीं था, वेस्टर्न कल्चर की बातें थी, साइंस की बातें थी, केमिस्ट्री की बातें थी, लेकिन भगवान के बारे में कुछ नहीं था। तीसरा था वहाँ जो कि जो म्यूजिक क्लास थी, वो म्यूजिक के जो क्लासेस हुआ करती थी वो उसको उनको दादी को बिल्कुल पसंद नहीं थी, वो उसे बहुत बुरा मानती थी, गलत मानती थी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
Three ways in which the authors mention the three ways in which the author's grandmother spent her days after he grew up. जब पोता बड़ा हो गया था तो दादी ने अपनी जिंदगी अब जीना कैसे शुरू कर दिया था। अब दादी अकेली पड़ गई थी, पहली चीज क्या कर दिया था, उन्होंने अपनी लोनलीनेस को एक्सेप्ट कर लिया था, अकेले रहने लगी थी। दूसरा, भाई मोतियों की माला ऐसे फिरती रहती थी, बस वो अपने आ, सिर्फ धार्मिक बातों में इन्वॉल्व रहने लगी थी, सिर्फ भगवान का नाम लेती थी। तीसरा क्या करने लगी थी, चिड़ियाओं को खाना दिया करती थी। ये तीन काम करने लगी थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है the odd way in which the mention the odd way in which the author's grandmother behave just before she died. कौन सा वो ऐसा बिहेव किया था उन्होंने मरने से पहले जो कि थोड़ा अलग था, अजीब था, ऑड था। भाई डॉक्टर कह रहा था नॉर्मल सा बुखार है, लेकिन दादी ने क्या कहा था, my end is near, I am gonna die. उन्होंने बोल दिया था कि भाई मेरा टाइम आ गया है एंड मैं मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करूंगी बातें करने में और मैं सिर्फ भगवान का नाम लूंगी। सब हैरान थे, यही ऑड था कि बुखार आने से दादी ऐसा क्यों कहने लगी है। और उसके बाद क्या आपको पता ही उन्होंने क्या किया था, भाई उन्होंने मोतियों की माला फेरने लगी थी, तस्बीह फेरने लगी थी, हाथ में भगवान का नाम लेने लगी थी और चुपचाप लेटे लेट गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है mention the way in which the sparrows express their sorrow when the author's grandmother died. अब जो चिड़ियां थी दादी के मरने के बाद उन्होंने क्या किया था, तो आपको मालूम ही है वो सब आके बैठ गई थी वहीं पर वेरांडा में, और उसके बाद उन्होंने खामोशी से बैठी रही थी और जो ब्रेड के पीसेस डाले थे ऑथर की मदर ने वो उन्होंने नहीं खाए थे। इस तरह से उन्होंने शोक मनाया था दादी के चले जाने का। दोस्तों इस तरह के कुछ और क्वेश्चन भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। आज नहीं, एग्जाम से पहले जब आपके एग्जाम होंगे, फाइनल के एग्जाम होंगे या उसके बीच में कोई भी आपके एग्जाम रहते हैं मिड टर्म वगैरह के, विंटर टर्म के, तो मैं आपको ज़रूर उसके लिए आऊँगा, आपके साथ लाइव डिस्कस कर लूंगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी कोई भी डाउट आता है, कुछ भी पूछना, इंस्टाग्राम पे Dear Sir काशिफ की आईडी से मैं पर्सनली आपको रिप्लाई कर देता हूं, वहां भी आप मुझसे पूछ सकते हो, कमेंट में भी पूछ सकते हो, फेसबुक पे भी पूछ सकते हो, हर जगह पूछ सकते हो। I am always available for you. आपकी वजह से मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, आपका ही फायदा होना चाहिए, यही मेरी एक कोशिश है। तो ये फर्स्ट चैप्टर कवर करा दिया। अब आप पूछोगे सर सारे कराओगे? बिल्कुल सारे कराऊंगा सर, यहीं पर इसी चैनल पे, इसी चैनल पे कराऊंगा सर। एग्जाम से पहले पहले करा दोगे? एग्जाम से पहले पहले करा दूंगा। डोंट वरी, थोड़ा प्रेशर है क्योंकि सभी क्लासेस का कराना होता है, लेकिन मैं सबको साथ लेके चल रहा हूं, सबका साथ सबका विकास वाली रणनीति पर हम कायम है। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। लाइक करके, शेयर करके, अपना प्यार दिखा के जरूर बता देना कि कुछ लोग हैं जो पढ़ा पढ़ा कर, अच्छे से पढ़ा कर लोगों की, अपने स्टूडेंट्स की मदद कर रहे हैं बिना पैसे लिए, सबको फायदा पहुंच रहा है, मासूम बच्चों को, छोटे छोटे आप जैसे क्यूट बच्चों को फायदा हो रहा है, तो बाकी दुनिया को पता चलना चाहिए। पता चलेगा ना? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को बता दोगे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ।